दोस्तों देखें, <clears throat> हमने मैथ के एक टॉपिक को लिया हुआ है और इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत बार एग्जामों में पूछे गए हैं, तो ये कहीं-कहीं तो मैथ में कवर कर लिया जाता है और ये क्वेश्चन कभी-कभी रीजनिंग के अंतर्गत भी पूछे गए हैं। तो दोस्तों ये आपका एग्ज़ाम अभी जो आपका पेट का एग्ज़ाम होना है या फिर आप कह लें SSC GD की वैकेंसी आ गई है या यूपीएसआई की, और अभी जो है ग्रुप डी की भी वैकेंसी जो आई थी पिछले 19 में, वो उसका भी एग्ज़ाम आपका स्टार्ट होने वाला है, या एनटीपीसी का जो एग्ज़ाम चल रहा है, उन सब में के लिए ही ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसको मैं आपको इस तरह बताऊंगा कि अभी तक किसी ने शायद ही ना बताया हो। मैं दो तीन तीन तरीकों से इसको बताऊंगा, आपको जो मेथड अच्छा लगे आप उस तरीके से लगाएं, चाहे तो आप सॉल्व करके लगाएं और चाहे तो मुँह ज़बानी आंसर बताएं, आपको जो पसंद आए। देखें दोस्तों, मैं पहले मेथड पे चलता हूँ। <clears throat> यहाँ पर सवाल है, एक पेड़ पर कुछ तोते हैं, पेड़ के नीचे बकरियां चर रही हैं, उनके सिरों की कुल संख्या 35 है तथा पैरों की कुल संख्या 90 हो तो तोतों व बकरियों की संख्या ज्ञात करें। ठीक है दोस्तों, इस तरह से सवाल आपके सामने आए होंगे कई बार। आप लगाने का तरीका देखें तो सबसे पहला तरीका मैं आपको बताता हूं कि आप पहले जिस तरह से मेथड सॉल्व करते आए हैं वो मैं एक तरीका बताता हूं। तो आपका जो सोल्यूशन पहले होता था वो आप दो इक्वेशन बनाते थे, क्या मान लेते थे यहाँ पे, जैसे मान ले हम तोतों की संख्या, तोते की संख्या को x मान लिया गया और बकरियों की संख्या, बकरियों की संख्या को y मान लिया गया। ठीक है, अब समझें कि बेसिक तरीका आपका जो था ये अभी तक आप करते आए हैं इन तरीकों से। तो अब यहाँ पर तोते की संख्या अगर x होगी तो आपको पता है कि तोते के कितने पैर होते हैं, एक तोते के दो पैर होते हैं और एक बकरी के चार पैर होते हैं। एक बकरी होगी तो उसके पास चार पैर होंगे और वहाँ पर तोते होंगे तो दो पैर होंगे। दोस्तों अगर एक बकरी, एक तोता होगा तो वहाँ पर पैरों की संख्या दो होगी, दो तोते होंगे तो पैरों की संख्या चार होगी, तीन तोते होंगे तो पैरों की संख्या यहाँ पर देखें ये बन रहा है one into two, two into two, ऐसे ही तीन होंगे तो यहाँ पर थ्री इंटू टू। ये टू क्या मल्टीप्लाई हो रहा है कि एक जो तोता है उसके दो पैर हैं तो जितने तोते होंगे उससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। यानी यहाँ पर हमने ले लिया एक्स तोते, यदि आप एक्स ले रहे होंगे तो एक्स इंटू टू अर्थात तोतों के जो टोटल पैरों की संख्या हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी यहाँ पर टू एक्स। दोस्तों आपको समझना क्या है कि ये तोतों की संख्या दिया, ये बकरियों की संख्या दिया, हम इनके पैरों की संख्या अगर ले रहे हैं तो एक तोता होगा तो दो पैर होंगे, दो तोते होंगे तो चार पैर होंगे, तीन होंगे तो छः होंगे, यक्स होंगे तो टू एक्स होगा। यानी पैर दो होते हैं यानी दुगना हो जाएगा। अगर आपके पास दस तोते होंगे तो पैरों की संख्या बीस हो जाएगी, पचास तोते होंगे तो पैरों की संख्या सौ हो जाएगी, दुगना हो जाएगा। तो ठीक है, इस तरह से पैरों की संख्या जो तोतों की पैरों की संख्या आ गई वो कितनी आ गई, पैरों की संख्या टू एक्स आ गई। इसी तरह से दोस्तों बकरियों की पैरों की संख्या अगर हम ले रहे हैं तो एक बकरी के चार पैर, और इसी तरह से हम एक बकरी के अगर चार पैर कहें, दो बकरी होगी तो दो गुणे चार, तीन बकरी होगी तो तीन गुणे चार, और वाई बकरियाँ यहाँ पर हमने लिया, वाई बकरियाँ, तो ये हो जाएगा वाई इंटू फोर यानी फोर वाई। तो यहाँ से टोटल बकरियों के जो पैर आ जाएंगे वो पैर कितने आ जाएंगे, फोर वाई यानी चार वाई। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको समझ में आई होगी। फिलहाल इस तरह से आपको क्वेश्चन लगाना नहीं है, अभी तक आप ऐसा करते आए होंगे, हम इसलिए एक तरीका आपको बता रहे हैं कि यदि आपको लिखित में करना है तो आपको ऐसा करना पड़ सकता है, अदरवाइज सवाल लगाने के हम दो और भी तरीके आपको बताएंगे। तो यहाँ से हमें पता क्या चल गया, तोते की जो पैर की संख्या होगी वो टू एक्स और बकरियों के जो पैरों की संख्या होगी वो फोर वाई। अब ये पैरों की संख्या हो गई, तो पैरों की कुल संख्या देखें तो two x plus four y, और यहाँ पर पैरों की कुल संख्या दे रखा है कितनी आपकी नब्बे, और फिर ये दे रखा है पैंतीस सिरों की संख्या। तो दोस्तों जितने तोते और बकरी होंगे, तोते के भी बकरी के भी एक एक सिर होंगे, तो अगर तोते का एक सिर होगा और बकरी का एक सिर होगा तो इसका मतलब जितने तोते और बकरियां होंगी उतने ही सिर होंगे, और सिरों की संख्या यहाँ यक्स दिया है, सिरों की संख्या यहाँ पैंतीस दिया है। तो हमने माना था तोतों की संख्या x और बकरी की संख्या y, इस तरह से तोते और बकरी मिला दिए जाए तो x प्लस वाई होंगे, और ये कुल मिला के हैं कितने, पैंतीस। तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, इसमें आप दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो यहाँ दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये बन जाएगा आपका टू एक्स, इसको इसमें से माइनस कर लेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, फोर वाई में से टू वाई चला जाएगा, टू वाई आएगा, और नब्बे से मैं यहाँ पैंतीस दूना सत्तर घट जाएगा, कितना आ जाएगा बीस। इसको आप कैंसिल करेंगे तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस, और y हमने माना था बकरियों की संख्या, तो इसका मतलब यहाँ बकरियों की संख्या कितनी होगी दोस्तों दस, कितने में से, पैंतीस में से। क्यों, तोते और बकरी के कुल सिर पैंतीस हैं, तो कुल सिर का मतलब ये जो पैंतीस है इसमें तोते और बकरी हैं, तो दस तो आ गया ये आपका y बकरी वाला, तो बकरियां अगर दस होंगी पैंतीस में तो बचे कितने पच्चीस, पच्चीस कौन होंगे तोते। यहां से दोनों की संख्या आपको मिल गई। तो ये आपका लंबा प्रोसेस हो गया जो आपको करना नहीं है। यदि आपको कहीं लिखित में करना हो, आपको रिटर्न में करना हो आंसर, जैसे आप कक्षा दस की परीक्षा देने जा रहे हैं तो वहां आपको लिख करके सॉल्व करना होता है, शॉर्टकट नहीं चलता है, तो वहां के लिए दोस्तों ये बेटर होगा। आपको हम जो बताएंगे मेथड दो, उसको देखें आप। एक तो आप फार्मूले का यूज कर सकते हैं, आप फार्मूले का यूज कर सकते हैं। फार्मूला क्या होगा, L minus two H by two, और ये किसके लिए होगा, ये होगा चार पैरों वालों के लिए दोस्तों। किसके लिए, चार पैरों वाले के लिए, मतलब ये चार पैरों वालों की संख्या आपको निकाल के देगा। एल क्या है, लेग है, यानी यहां पर पैरों की संख्या, एल को हम यहां लिख दे रहे हैं, क्या है ये, पैरों की संख्या।
और जो एच है वो क्या है, सिरों की संख्या। एच का मतलब हेड, एल का मतलब लेग, तो यहाँ से सिरों की संख्या आ गई, सिरों की संख्या, ठीक है। यहाँ पर सवाल में देख लें आप, 90 पैर दिए हुए हैं तो एल का मतलब यहाँ 90 रख लिया, और टू इंटू एच, दो गुणा एच कितना है, हेड आपका 35, तो ये बटे में दो, यहाँ से आपको मिल जाएगा 90 माइनस सत्तर कितना, 20, और 20 बटे दो को करेंगे तो कितना आ जाएगा, 10। और दोस्तों यहाँ 10 जो आया हमने बताया ये किसकी संख्या निकलेगी, चार पैरों वाले की। अगर 35 में से ये जो 35 हैं, इसी 35 में 10 आप बता रहे हैं कि चार पैर वाले हैं, तो बचे कितने, 25। वो 25 कौन होंगे, दो पैर वाले दोस्तों। अब मैं तीसरा तरीका और सबसे आसान तरीका बताने जा रहा हूं जिसमें आपको कैलकुलेशन करनी ही नहीं है, आपको बस सवाल को देखना है और सवाल के आंसर आपके सामने होंगे। तो देखें बिना कैलकुलेशन के आप वैदिक मेथड से कह सकते हैं या मुजवानी मेथड कह सकते हैं। आप देखें कि इसको हम कैसे लगाते हैं। दोस्तों दो तरीके से हमने आपको सवाल बता दिया। तीसरा तरीका आप देखें इस तरह से करना है कि यहाँ पर आपके पास टोटल कितने लोग हैं, 35 हैं। टोटल जो लोगों की संख्या है तोते और बकरी की मिला के 35 है। तो आप ऐसे कर लें, क्या डॉट डॉट बना लें, यहां हम गिनती लिख देते हैं 1 2 3 4 5, ये ऐसे ऐसे कितने लोग हैं दोस्तों, 35 लोग हैं, टोटल 35 लोग हैं। दिख रहा है आपको 1 से लेकर के 35 लोग हैं। पैरों की संख्या कितनी है दोस्तों, यहाँ पर 90 है। और लोग कैसे हैं, तोते हैं, तोते होंगे तो दो पैर वाले होंगे, बकरी हैं तो चार पैर वाली। तो यहाँ या तो दो पैर वाले होंगे या तो चार पैर वाले, तीन पैर वाले कोई है नहीं, पांच पैर वाले कोई है नहीं, एक पैर वाले कोई नहीं है। मतलब ये कि दो पैर के होंगे या फिर चार पैरों वाले होंगे। तो दोस्तों अगर सबके दो पैर होंगे, यानी हम मान लें थोड़ी देर के लिए कि सभी क्या हैं, दो पैर वाले हैं, तो आप ऐसा बनाओगे, इनको दो पैर है ना, ऐसा आप बनाओगे, सब दो पैर वाले आप मान लो। अभी आप थोड़ी देर के लिए क्या मान लोगे कि सारे दो पैर वाले हैं। दोस्तों अगर सारे दो पैर वाले होते तो एक बंदे के दो पैर तो 35 लोगों के कितने पैर हो जाएंगे, यहां पर 70 पैर। आपके पास 90 पैर यहां दिख रहा है, टोटल जो पैरों की संख्या है 90 है। तो हमने दो दो पैर सबको बांट दिए। अब दो दो पैर का मतलब सारे कबूतर हो गए। अब यहाँ दो दो होते, सॉरी कबूतर नहीं तोते हैं, तो यहाँ दो दो पैर वाले क्या बन गए, तोते। अब ऐसा तो है नहीं कि सभी तोते हैं, तो और इसमें कुछ बकरियां भी हैं। आपके पास 70 पैर बढ़ गए हैं, बचे कितने 90 में से 20। अब उस 20 पैर को आप बांटेंगे फिर से तो एक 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 तो नहीं बटेगा क्योंकि तीन पैर हो जाएंगे, बटेगा कितना, दो दो, या तो दो पैर वाले या तो चार पैर वाले। तो हम यहाँ से दो दो पैर और देना शुरू करेंगे, या तो दो पैर बनाएंगे या तो चार पैर। अब दो पैर वाले बना दिए थे तो 20 पैर बच गए। 20 पैरों को यहाँ पर देंगे तो कितने लोगों को दे सकते हैं दोस्तों, 10 लोगों को दे सकते हैं। 20 पैरों को दो दो बांटेंगे तो कितने लोगों को बढ़ जाएगा, 10 लोगों को बढ़ जाएगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये 10 लोग चार पैर वाले होंगे और इधर 35 में से 10 बच गए तो कितने बच गए, 25। और ये कैसे होंगे, दो पैर वाले। दोस्तों आपको हमने बता दिया तीसरा तरीका जो बिना कैलकुलेशन के और बिना ही पेन चलाए आप सॉल्व कर सकते हैं। माइंड में कर लें कि यहाँ पर 35 लोग हैं तो दो दो पैर दिया 70 हो गए, ऐसे दिमाग में आप लगा लें कि 70 हो गए और 90 पैर में 20 बच गए, 20 पैर दो दो बांटेंगे तो कितने को बटेगा, 10 को बटेगा। इसका मतलब 10 जो हैं वो चार पैर वाले हैं, जो बच गए 25 कौन से होंगे, वो दो पैर वाले अर्थात तोते होंगे। ऐसे ही हम देखते हैं, दो सवाल और भी लिया है, आपको हम प्रैक्टिस करा देते हैं। पहला मेथड जो हम यक्स वाई मान के लगाएं उसको हम नहीं करेंगे, वो आपको हमने बता दिया कि ऐसा आप कर सकते हैं। यदि कोई हाई स्कूल का भी बच्चा देख रहा हो तो उस तरीके से सॉल्व कर सकता है, लेकिन आपको कंपटीशन में आंसर देना है, हमें सोल्यूशन नहीं दिखाना है। इसलिए आप कम से कम समय में जो 10-20 सेकंड में हो जाए वही आपको स्टेप फॉलो करना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है हमने, देखिए इसको हम इसी तरीके से अगर सॉल्व करें, यहाँ लिखा है कि कुछ बगुला और कुछ कुत्ते हैं, यदि सिरों की संख्या यदि सिरों की संख्या 24 तथा पैरों की संख्या, पैरों की कुल संख्या 60 हो तो बगुलों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो कह रहा है कि यहाँ पर सिरों की कुल संख्या कितनी है दोस्तों, 24। तो इस तरह से आप कितना बना लेंगे ऐसे 24। अब 60 पैर जो हैं आपके, इसको दो दो पैर को बांट देना है, तो दो दो पैर हमने 24 को बांट दिया। आप बताओ कितने बट गए, 48 पैर। बताओ भाई 24 लोगों को दो दो पैर बांट दिए तो कितने बट गए, 48 पैर, बचे कितने, 12 पैर। अब 12 पैरों को आप बताओ दोस्तों, 12 पैरों को दो दो फिर बांटने हैं, क्योंकि यहाँ पर बगुला है और कुत्ता, दो पैर के होंगे या तो चार पैर के, तो दो पैर वाले आपके यहाँ पे बढ़ गए थे, बच गए जो 12, उनको बांटना है। और 12 को हम कितने लोगों में बांट सकते हैं, 6 लोगों में। तो दोस्तों 6 लोग ऐसे होंगे यहाँ पर जिनके पास चार पैर होंगे, तो 6 आ गया चार पैरों वालों की संख्या, चार पैर वालों की, और जो 24 में से बच गए वो कितने बच गए, 18 लोग। 18 लोग कैसे होंगे, वो दो पैर वाले, यानी दो पैर वाले क्या, यहाँ बगलों की संख्या पूछा है और बगलों की संख्या दो पैर, दो पैर का मतलब 18 लोग, ठीक है। और यहाँ पर चार पैर आपसे पूछ लेता या फिर ये कह देता कुत्तों की संख्या बताएं तो आपका आंसर होगा 6। अगर इसको हम फार्मूले से करना चाहते हैं दोस्तों तो यहाँ पर फार्मूला हमने बताया आपको L minus two H by two, और ये देगा किसका, चार पैर वाले का। तो यहाँ एल की संख्या यानी लेग की संख्या 60 दे रखा है माइनस दो गुणे एच आपका ये 24 दे रखा है बाई टू, तो यहाँ से 60 24 दूना 48, 12 12 बटे दो कितना आ जाएगा 6। और ये चार पैरों वालों को बता रहा है कि 6 होंगे तो बच गए कितने, 18। वो 18 कौन से होंगे, दो पैर वाले। अगला क्वेश्चन एक और हमने लिख रखा है दोस्तों, चाहे आप फार्मूले से लगा लें चाहे ऐसे मुंहजबानी, समय आपको दोनों में ही कम से कम समय लगेगा। पहला स्टेप जो था, पहला तरीका जो था वो टाइम टेकन है, वो आप यूज़ नहीं करेंगे, आपको तरीका पता होना चाहिए। हमने सवाल उसमें बताया इसलिए कि मेन कॉन्सेप्ट जो समझने का है कि दो पैर और चार पैर से इक्वेशन कैसे बनेंगे, तो इक्वेशन भी आपको बनानी आनी चाहिए। कहीं कहीं हमें आवश्यकता पड़ जाती है किसी अन्य सवालों में, यहाँ तो नहीं पड़ेगी। अगला क्वेश्चन देखिए, कुछ गडरिया अपनी भेड़ें चरा रहे हैं, यदि जमीन पर कुत्तों सॉरी, जमीन पर कुल 230 पैर तथा उनके सिरों की कुल संख्या 60 हो तो भेड़ों की संख्या, भेड़ों का मतलब दोस्तों क्या समझेंगे, चार पैर वाले। भेड़ों की संख्या क्या समझेंगे, चार पैर वालों का पूछ रहा है। तो आप चाहें तो अगर फार्मूले में रख दें तो यहाँ पर जो भेड़ निकलेंगे वो चार पैर वाले निकलेंगे, तो आप रखेंगे L minus two H by two और यहाँ पर एल दे रखा है कितना, 230 माइनस हेड दे रखा है 60, तो यहाँ दो गुणा साठ बाई टू, तो ये 230 साठ दूना 120 माइनस हो जाएगा 110 बटे दो, पचपन आ गया। किसका आ गया, पचपन भेड़ों की संख्या आ गई दोस्तों। तो 60 में से अगर 55 भेड़ हैं तो बच गया जो पाँच, वो पाँच कौन होंगे, गड़रिया, यानी जो गड़रिया वहां भेड़ गड़रिया भेड़े चरा रहा है उसके भी पैर जमीन में हैं। तो यहाँ पर जमीन पे कुल संख्या लिखी गई, तो भेड़ के और जमीन गड़रिया पर भी तो, गड़रिया के भी तो पैर जमीन में हैं, तो पाँच क्या हो गए, गड़रिया हो गए, पचपन क्या हो गए, भेड़े हो गई। अगर आप इसको जनरल मेथड से जो हमने बताया आपको वैदिक मेथड से लगाना चाहें आप तो कैसे कर लेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर सिरों की संख्या देखें कितने लोग हैं, सिरों की संख्या यहाँ साठ है दोस्तों। आप एक से ऐसे दो तीन चार कहाँ तक बना लेंगे, साठ तक। और सबसे पहला काम आपको हमने बताया क्या, दो दो पैर आप बांट दो सबको, क्योंकि दो दो पैर तो कम से कम होंगे ही, चार वाले भी होंगे, तो अभी हम चार पैर दे देंगे। तो साठ लोगों को अगर हम दो दो पैर बांट दिए दोस्तों तो 120 पैर आपके बढ़ गए। अब यहाँ पर बचे कितने, 110। 110 पैर आप दो दो पैर फिर देंगे तो कितने लोगों को मिल जाएगा, पचपन लोगों को। तो यहाँ पर पचपनवा आदमी जो होगा इस तरह से इतने लोगों को हम दे पाएंगे दो दो और पैर, यानी पचपन लोगों को दो दो पैर और दे दिया तो 110 पैर जो बचे थे 230 में से वो भी खत्म हो गए। तो यहाँ पचपन लोगों के पास चार पैर हो गए और जो पांच लोग बच गए वो कैसे हो गए, दो पैर वाले। तो भेड़ों की संख्या पूछा है चार पैर, चार पैर वालों की संख्या कितनी हो गई, पचपन। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो आप दबा के लाइक करिए, शेयर करिए और इसी तरह से हमें मोटिवेट करिए ताकि हम आपके पास अच्छे अच्छे वीडियो इस तरह से पहुंचाते रहें।